बीते तिनों रामगोला थानत छेतर के कोटाही गाउं के पूर्पदान की हत्या का मामला सामने आये हैं दरसल तलाब खाली करानी को लेकर विवाद छड़ गया था बीते रविवार को रामगोला थानत छेतर के कोटाही के पूर्पदाम रामः रक्यादव गाउं के ही दूसरे टोले पर रविवार की राद निमंतरन में गए थे देर राद वापस आते समय मनीताल के बगलबनी सड़क के रास्ते पर आते समय कब्रिस्तान के पास उनकी गले हैं तो पता चला कि सरकारी जमीन में उसका कब्जा था उसमें एक लाग पचास आर की कीमत की मचली पालने के लिए डाला था उसे पूर्पदाम राम हरक यादव से व्यक्तिकत रूची लेते हुए खाली करा दिया गया इससे उसका पैसा बरबाद हो गया इस बीच दोनों जांच के दौरान इनकी लोकेशन निकाली गई तो बे हत्या में शामिल नहीं मिले गटना में बागा का प्रियोग भी किया गया था फूर्पदान से गाउं में कई मामलों के वीविवाद चल रहे हैं गटनस्तल की लोकेशन से पता चला कि उस समय दो लोग भी शामिल थे स जायोग में एक व्यक्ति शामिल रहा उनकी पहचान कोटी गाउं के चेती टोला निवासी रामनात कवेटी पुत्र स्वर्गिये सुर्यवली उसके बेटे अनुपम कवेट और उसी गाउं के रामबन चौदरी पुत्र पारस की सनलिम्पित मिली A.S.P. ने बताए कि उनके खिलाब विदिक कारवाई की जा रही है थारदार हतियार से इसके निर्मा मधज्या की गई थी इसका अध सफला नावण किया जिया है और मेरी द्रव से इस सफला नावण के लिए पूरी रीम को 25,000 रुपय का पुरुषकार दिया जाता है और डियाईजी सर्वी ने भी इसमें पुरुषकार दियोषकार की है और उनको रिपोर्ट प्रिशित की गई है